हेलो एवरीवन, सबसे पहले आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। आज मैं लेके आई हूँ सिर्फ दस रुपए की recipe. दस रुपए में आप बना सकते हैं बाज़ार की फैंसी मिठाई और इसमें ना ही मिल्क पाउडर है, ना ही मावा है और ना ही ये गैस चूल्हे में बनने वाली है। तो जब ये गैस चूल्हे में नहीं बनेगी तो जलने का तो कोई डर ही नहीं है, तो इसे बच्चे भी आराम से बना सकते हैं। और घर में जब पार्टी हो, कोई जश्न हो तो आप इसे तुरंत सर्व कर सकते हैं। बड़े हो या छोटे, इसे तुरंत बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है Parle biscuit. तो सिर्फ दस रुपए वाली Parle biscuit लिया है मैंने। आपको जितनी क्वांटिटी में मिठाई बनानी है उस हिसाब से आप Parle biscuit ले सकते हैं। ये recipe बनाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप Parle biscuit ले, आप कोई भी बिस्किट का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस ध्यान रहे कि वो क्रीम वाली बिस्किट ना रहे। ये देखिए, Parle biscuit को हमें इस तरीके से तोड़ लेना है टुकड़ों में और तोड़ने के बाद इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और आप देख सकते हैं कितनी महीन पाउडर कर दिया है हमने। इस तरीके से एकदम बारीक कर देना है इसे। और अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी इसमें डलेगी एक चम्मच, तो एक चम्मच तो चीनी पिसेगी नहीं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में चीनी लिया है और इसमें डाला है इलायची पाउडर। तो मैंने चीनी को पीस लिया है और इसमें मैंने डाल दिया है एक चम्मच चीनी। वैसे बाज़ार में पिसी हुई चीनी की पाउडर मिलती है, मेरे पास नहीं थी तो मैंने इसे घर में ही बना लिया। तो अगर आपके पास चीनी की पाउडर नहीं है तो आप इस तरीके से बना सकते हैं घर पे ही। और मैंने इसमें डाला है कोको पाउडर एक चम्मच। कोको पाउडर से हमारी मिठाई को कलर बहुत अच्छा मिलेगा और फ्लेवर भी चॉकलेटी फ्लेवर मिल जाएगी। और इसमें अब हम डाल देंगे घी एक चम्मच, सौंधी सौंधी खुशबू के लिए। और वो जब हम खाएंगे मिठाई तो उस टाइम भी बहुत अच्छी लगेगी ये मिठाई खाने में। तो अब करना कुछ नहीं है, जितनी चीज़ें हमने इसमें डाला है उसे अच्छे तरीके से हाथों से मिला लेना है इस तरीके से। ये देखिए, ये मिठाई बहुत जल्दी बन जाती है। घर में अगर मेहमान आ जाए तो आप इसे सिर्फ पाँच मिनट के अंदर ही तुरंत सर्व कर सकते हैं, जब घर पे हमारी मिठाई नहीं रहती है। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसे भुरभुरा करके मिक्स कर लिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे मिल्क। तो मिल्क एक साथ ही ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ी-थोड़ी करके डालना है। इस तरीके से आप एक बार डाल लेंगे तो उस हिसाब से आपको पता चल जाएगा कितना क्वांटिटी में फिर डालना है। तो ये देखिए, इस तरीके से आपको डो तैयार कर लेना है और इसमें हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। डो तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट और अच्छे तरीके से ये बन चुकी है डो। और अब बारी आती है मिठाइयाँ बनाने की। तो हम इसकी मिठाइयाँ बनाएंगे। तो ये देखिए, मिठाइयाँ बनाने के लिए हमें इसकी लोई छोटी-छोटी करके काटनी होगी। तो यहाँ पर मैंने लिया है पोस्तू का दाना और अब हम मिठाई की लोई काट लेंगे। तो इस तरीके से हाथों की सहायता से इसे हम इस तरीके का शेप देंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके का शेप देना है। आप थोड़ी साइज़ बड़ी या फिर छोटी भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और जब भी हम बिस्किट के डो के शेप देते हैं इस तरीके से तो ये हाथों में चिपकने लगती है या फिर इस पर क्रैक्स आ जाती है। तो ये हाथों में ना चिपके, क्रैक्स इसमें ना आए तो आप हाथों में पहले घी लगा लें, उसके बाद इसे शेप दें तो बहुत अच्छी बनती है। तो बिस्किट की मिठाई तो बन चुकी है, अब बारी आती है इसे डेकोरेट करने की, बाज़ार जैसी लुक देने की। तो यहाँ पर लिया है मैंने पोस्तू का दाना और इसे हमें पोस्तू के दाने में इस तरीके से डाल लेना है और ये देखिए इस तरीके से इक्वली दोनों साइड से लगाना है। बीच में इसे हमें इस तरीके से पकड़ना है, ये चीज़ का ध्यान रखना है और इक्वली दोनों साइड से लगा देना है। ये देखिए मैं फिर से आपको दिखा देती हूँ, इस तरीके से आपको करना है, दोनों साइड में पोस्तू का दाना लगाना है इस तरीके से और बीच में मिठाई को पकड़ना है। इस तरीके से आप सारे मिठाई में पोस्तू का दाना लगा सकते हैं। बहुत इजी है, एक बार आप मिठाई में इस तरीके से लगा लेंगे तो आप सारी मिठाइयों में अच्छे से लगा सकते हैं। तो बहुत इजी है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। तो आप देख सकते हैं मेरी सारी मिठाइयाँ जो है बन चुकी है बाज़ार वाली फैंसी मिठाई। और इसे और भी अच्छा लुक देने के लिए हम इसमें डाल देंगे काजू की कतरन। तो काजू को छोटे-छोटे में काट लेना है और इस तरीके से मिठाइयों के ऊपर इस तरीके से लगा देंगे। फ्रेंड्स, दस रुपए में मिठाई जो है बाज़ार वाली बनकर तैयार है, बिना मिल्क पाउडर, बिना गैस चूल्हे, बिना मावा की, और आसानी से आप इसे घर में बना सकते हैं, जल्दी से सर्व कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और हाँ, लाइक शेयर करना ना भूलें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है। कमेंट जरूर करें जिससे मुझे खुशी मिलती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।